अस्सलामुलेकुम मैं हूँ जुवेडिया आज आपके सामने एक नई रेसिपी लेकर हाजिर हुई हूँ तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत जल्द बनने वाला ब्रेकफास्ट जो के बचों को बहुत ही पसंद होता है तो सबसे पहले हम यहां पर दो टेबल स्पून घी लेंगे धीमी आज में इसको फ्राइ करना है मैंने यहां पर दो प्यास बारीक कटे हुए इसमें आइट किया है धीमी आज में हम इसको रोस्त करेंगे थोड़ा सा प्यास नर्म होने तक उसके बाद हाफ टेबल स्पून जिंजर गरलिक पेस्ट हाफ टेबल स्पून रेट चिली हम इनको मिक्स कर लेंगे ये ब्रेकफास्ट बहुत ही इजी से हम जस्ट फाइम निट में घर पर तयार कर सकते हैं बचों की हिल्थी रेसिपी है ये इसके बाद एट करेंगे हल्थी पौडर थोड़ा सा चाट मसाला और सुआद अनुसार नमक इसके बाद थोड़ा सा गरीन चिली बारीक कटी हुई आप चाहे तो गरीन चिली को इसके भी कर सकते हैं हम सभी को मिक्स करने के बाद थोड़ा सा कोरियंडर लिफ इसमें आट करेंगे गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखकर मैंने यहां पे तीन अंडे बॉयल करके रखे हैं इसको हम एग वाइट अलग कर लेंगे जो के हमको इस रेसिपी में जरूरत है एग योग अलग कर लेंगे एग वाइट को हम बारीक पीसस में तराश लेंगे तो देख सकते हैं मैंने इसी तरह से कट किया है आप भी इसी तरह से कट कर लीजिए एग वाइट को हमारे रेसिपी में आट करेंगे तो बहुत ही टेस्टी बन जाएगा और बच्चों की फैवरिेट ब्रेक्वॉस्ट बन जाएगी तो देखिए मैंने इसी तरह से एक वाइट कु कट कर लिया है अब हम इसमें आट कर देंगे पस कुछ सकेंड के लिये हम इसकु कुकर के गैस का फ्लेम आफ कर देंगे तो देखिए मैंने मिक्स कर लिया है इसका रंग देखिए कितना खुशनुमा है तो गैस का फ्लेम मैंने यहां पे आफ कर दिया है इस ब्रेक्फास्ट को आप अपने घर में एक बार जरूर ट्रे कर सकते हैं तो दूसरे पैन में यहां पे थोड़ा सा घी डाल कर ब्रेट के स्लाइस को रखा है धीमी आँच में हम इसको रोस्ट करना है अगर हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो हमारा ब्रेट जल जाएगी इसलिए हम धीमी आँच में इसको रोस्ट करना है चितना आपको जरुरत है उतने bread slices को आप roast कर लीजिए तो दोस्तों आपके बच्चे इस breakfast को एक बार खाएंगे तो हर बार इस breakfast की ही मांग करेंगे तो यहाँ पे मैंने bread slices को roast कर लिया है अब हम जो mixer तयार किये थे उस mixture को उपर रखकर उपर से एक और bread slices रखकर सफ कर सकते हैं खाने में बहुत ही healthy, tasty और crunchy हमारा breakfast बन के तयार है प्लीज एक बार अपने घर में इस recipe को जरूर ट्रै कीजिए उमीद करते हैं मेरी recipe आप लोगों को जरूर पसंदाई होगी पसंदाई है तो प्लीज लेकिजिए चैनल पे नए हैं तो जरूर सबस्क्राइब कर लीजिए मिलती हैं एक नई recipe लेकर तब तक के लिए टेक केर, अल्ला हाफिस